आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी scholarship के बारे में जो आपको हर साल पिचहत्तर हजार रुपए तक प्रोवाइड कराएगी, जिसका नाम है Schaeffler India hope engineering scholarship. जैसे कि आपको नाम से पता लग गया होगा, ये सिर्फ engineering students के लिए है। आप तो आज हम बात करने वाले हैं इसी scholarship के बारे में। नमस्कार, मेरा नाम है Praveen Jaisingh, C E O at Insights of Career, जहां हम बात करेंगे Education के बारे में एकदम आसान भाषा में। जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हैं, scholarship का नाम है Schaeffler India hope engineering scholarship, जो कि आपको हर साल पचहत्तर हज़ार तक की हेल्प करने वाली है, पचहत्तर हज़ार तक की अमाउंट प्रोवाइड कराएगी। अब हम जानते हैं इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है। जैसा कि नाम से पता है, engineering scholarship है तो इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए होगी। दूसरा है इसका, आपने ट्वेल्थ क्लास में मिनिमम से मिनिमम सिक्सटी परसेंट स्कोर किया हो, इकोनॉमिकली वीकर सेशन से बिलोंग करते हो, और साथ ही साथ आपकी फैमिली इनकम पाँच लाख से कम होनी चाहिए, सालाना इनकम आपकी जो है पाँच लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब हम जानते हैं इसमें डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या रिक्वायर रिक्वायर होने वाले हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। आ, सबसे पहली चीज़, ट्वेल्थ की, टेंथ और ट्वेल्थ की दोनों ही मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास, पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए। college में आपने जिसमें एडमिशन लिया है उस college का आपके पास फीस रिसिप्ट और फीस स्ट्रक्चर आपके पास होना ज़रूरी है। आपका इनकम सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी है, आपका इनकम सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। सारे डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आधार कार्ड, एड्रेस, ये सभी आपके पास आ, होने चाहिए। अब हम जानते हैं इसकी सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सिलेक्शन प्रोसेस जो आपने इंफॉर्मेशन दी है उस इंफॉर्मेशन के बिहाफ पे आपका सिलेक्शन होगा। जैसे ही आपने इंफॉर्मेशन में दिया है कि मैं इकोनॉमिकली वीकर हूँ और इतना मैंने स्कोर किया है, तो वो सारी इंफॉर्मेशन करेक्ट होनी चाहिए। उसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका इंटरव्यू राउंड होता है। इंटरव्यू राउंड राउंड में आपसे पूछा जाता है कि आपको इस कोर्स को लेके क्या ड्रीम्स हैं, सोसाइटी को बाद में आप क्या सर्व करने वाले हैं, आ, किस तरह की आप जॉब करने वाले हैं, या जॉब करने में आपका इंटरेस्ट है या बिजनेस में आपका इंटरेस्ट है। तो इस तरह के आपसे सवाल पूछे जाएंगे इंटरव्यू में। इंटरव्यू होने के बाद डिसाइड किया जाएगा कि आपको scholarship प्रोवाइड कराएंगे या नहीं कराएंगे और कितनी कराएंगे। इससे रिलेटेड और भी जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, वेबसाइट मैंने दे दी है, और आपको इसका फॉर्म ऑनलाइन वे में मिल जाएगा। ऑनलाइन इसकी वेबसाइट पे विजिट करके आप इसका फॉर्म ले सकते हैं, वहाँ से इसका फॉर्म भर सकते हैं। बाकी scholarship के ही तरह इसका फॉर्म भरा जाता है, कोई बहुत टिपिकल नहीं है। नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, नॉर्मल प्रोसेस है, आप इसका फॉर्म इजीली भर सकते हैं। I hope आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। मेरे साथ बने रहिए Insights of career में। नमस्कार।